दोस्तों, गर्मियों का सीज़न है और ऐसे में हम सत्तू को कैसे भूल सकते हैं, तो इसलिए आज हम सत्तू से एकदम इजी रेसिपी बनाएंगे जो दो मिनट से भी कम टाइम में बन जाएगी और साथ ही में हेल्दी भी होगी। हेलो फ्रेंड्स, मैं पल्लवी और Pallavi's Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम बनाएंगे सत्तू ड्रिंक। Pallavi's Kitchen के सभी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए channel को subscribe करें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। दोस्तों, ये है सत्तू का पाउडर। बाज़ार में अनेक तरह के सत्तू मिलते हैं। चने से बनाया हुआ सत्तू, गेहूं से बनाया हुआ सत्तू, रागी से बनाया हुआ सत्तू या फिर मिक्स सत्तू, जिसमें ये सभी चीज़ें एक साथ मिक्स की हुई होती है। तो यहाँ मैंने लिया है सत्तू का पाउडर जो कि मिक्स्ड सत्तू है। दोस्तों, सत्तू बहुत ही ज़्यादा पौष्टिक होता है। इसमें भारी मात्रा में फाइबर और प्रोटीन के साथ साथ आयरन और मैग्नीशियम भी होता है। सत्तू पेट के लिए ठंडा माना जाता है और इसीलिए ज़्यादातर इसे गर्मियों के दिनों में इस्तेमाल किया जाता है। अगर आप हेल्थ कॉन्शियस है या वर्किंग है और नाश्ता बनाने के लिए आपके पास वक्त नहीं है तो आप ये सत्तू ड्रिंक बनाकर उसे नाश्ते से रिप्लेस कर सकते हैं, क्योंकि ये काफ़ी हेल्दी और फिलिंग होता है। तो दोस्तों, आज हम सत्तू ड्रिंक दो तरीके से बनाएंगे, एक नमकीन और दूसरा मीठा। नमकीन सत्तू ड्रिंक बनाने के लिए हम लेंगे आधा कप सत्तू का पाउडर और इसमें डालेंगे डेढ़ कप पानी। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे। तो ये हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। आप देख सकते हैं इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं बचे हैं। अब इसमें डाल देते हैं आधा छोटा चम्मच काला नमक। इसके बाद एक चौथाई छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर। आप चाहे तो इसकी जगह हरी मिर्च बारीक काट कर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद डालेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच जीरा पाउडर। इसके बाद आधा छोटा चम्मच पुदीना पाउडर। अगर आप फ्रेश पुदीना डालना चाहते हैं तो उसे भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद इन सबको अच्छे से एक बार मिला लेंगे। तो ये अच्छे से मिक्स होकर तैयार हो गया है और अब हम इसमें डालेंगे आधा नींबू का रस। और एक बार फिर से मिक्स कर लेते हैं और ये नमकीन सत्तू का शरबत हमारा बनके तैयार है। इसमें गार्निशिंग के लिए एक छोटा चम्मच फ्रेश धनिया डाल देंगे। तो ये नमकीन सत्तू का शरबत बनके तैयार है। और अब हम मीठा सत्तू का शरबत बनाने के लिए फिर से कप में आधा कप सत्तू का पाउडर लेंगे और इसमें डालेंगे डेढ़ कप पानी। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे। तो ये हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। आप देख सकते हैं इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं बचे हैं। अब इसमें डालेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच इलायची पाउडर। इसके बाद डालेंगे दो बड़े चम्मच पिसी हुई चीनी और साथ ही में डालेंगे आधा नींबू का रस। एक बार फिर से सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे।
तो ये हमारा खट्टा मीठा सत्तू का शरबत तैयार हो गया है और इसे अब हम ग्लास में निकाल लेते हैं। तो दोस्तों, दो तरीके से फटाफट आज हमने बहुत ही हेल्दी और टेस्टी सत्तू के शरबत बनाए। आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइए। मैं मिलूँगी नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।